दरसल तमिलाडू में एक हेलिकोप्टर हाथसे में CDS विपिन रावत और उनकी पतनी मदुली का रावत समयत 13 लोगों का निधन हो गया इसी घटना के बाद देश में दुख की लेर है लेकिन इसी बीच CDS विपिन रावत के गुरू कर्नल बर्मन का कहना है कि विपिन रावत सेना के सर्वोच चपत पर थे उनके कारेकाल में सेना ने इतिहास की दो बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक्स की थी इसके चलते इस बात से इंकार नहीं किया जा सकता कि हेलिकॉप्टर क्रैश होना महज एक हाथसा ने होकर एक बड़ी साजिश भी हो सकता है और इसी वज़े से CDS विपिन रावत को ले जा रहे MI-17 हेलिकॉप्टर के क्रैश होने के बाद उसके ब्लैक बोक्स की काफी चर्चा हो रही है क्यूंकि इस ब्लैक बोक्स के मिलने के बाद घटना से जुड़े कई राज सामने आ सकते हैं लेकिन सवाल ये उड़ता है कि ब्लैक बोक्स आखिर होता क्या है देखे सीधी भाषा में अगर समझने की कोशिश करें तो किसी भी हेलिकॉप्टर की दुरगटना का पता लगाने के लिए ब्लैक बोक्स का इस्तमाल किया जाता है ये Black Box असल में हेलिकॉप्टर की उडान के दुरान, उडान की सारी गतविदियों को रिकॉर्ड करता है। इसी वज़े से इसे FDR यानि की Flight Data Recorder भी कहते हैं। Black Box को दुरगटना के दुरान सुरक्षित रखने के लिए सबसे मजबूत धातू टाइटेनियम से बनाया जाता है। साथ ही भीतर की तरफ इस तरह से सुरक्षित दिवारे बनी होती हैं कि कभी किसी दुरगटना के होने पर भी Black Box सेफ रहे और उससे समझा जा सके कि असल में हुआ क्या था। जनरल विपिन रावत जी के हेलिकॉप्टर दुरगटना की वज़े से अकस्मात निदन पर हमें खेद है। ऐसे वीर योद्धा सदियों में ही पैदा होते हैं जिन्होंने भारत की आन बान और शान के लिए अपनी जान तक की परवा ना की हो। ऐसे वीर योद्धा को हम सब की तरफ से भाव भीनी शद्धानजली।